Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 7 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से current affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी current affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारी PDF और संबंधित आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। In which country is Mount Kilimanjaro located? Kilimanjaro पर्वत किस देश में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने है Kenya, Uganda, Tanzania, Democratic Republic of the Congo. यकीन मानेगा कई एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, एज it is पूछा जा चुका है और मैं आशा कर रहा हूं कि आप में से कई एस्पिरेंट्स इसका आंसर जानते होंगे। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर कर दीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। Which country is hosting the 2022 United Nations Climate Change Conference or COP27 from 6 November until 18 November 2022? 6 नवंबर से 18 नवंबर 2022 तक कौन सा देश 2022 संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन या COP27 की मेजबानी कर रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, इजिप्ट। तो आपको जानना चाहिए 2022 United Nations Climate Change Conference, या आप इसको कहिए Conference of the Parties of the UNFCCC या COP27। तो ये 6 नवंबर से 18 नवंबर 2022 तक शर्म एल शेख इजिप्ट में आयोजित की जा रही है। आपको बता दें इसके दो आयोजन स्थल हैं, एक तो है ब्लू जोन, दूसरा है ग्रीन जोन। अच्छा, जिस देश में होती है वहाँ के जो फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर होते हैं उनको इसका प्रेसिडेंट बनाया जाता है। तो इजिप्ट में हो रही है तो इजिप्ट के फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर हैं शामे शुक्री, तो ये COP27 के प्रेसिडेंट हैं। आपको जानना चाहिए कोका कोला द्वारा इस कॉन्फ्रेंस को स्पॉन्सर किया गया है, जिसके कारण काफ़ी विवाद भी हुआ है। COP का मतलब क्या होता है? COP का मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज। ये अपने आप में एक क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा चुका है। COP की फुल फॉर्म बताइए, तो कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज. अच्छा, अगर हम इस कॉन्टेक्स्ट में बात करें COP27, तो यहाँ पर पार्टीज का मतलब है वे सभी 197 नेशंस जो United Nations Framework Convention of Climate Change 1992 से एग्री करते हैं या फिर इसमें शामिल हैं, तो उन सभी नेशंस को बोला गया है पार्टीज़। आपको जानना चाहिए उन्नीस सौ पचानवे में इन सभी नेशंस ने जो इस U N F C C C से सहमत हैं या फिर इसमें शामिल हैं, इन्होंने अपनी पहली conference of party meeting Berlin Germany में आयोजित की थी उन्नीस सौ पचानवे में। तो इसी तरह की मीटिंग जो है चलती आ रही हैं और अब ये सत्ताईसवीं बार ऐसा है जब ये मीटिंग इस साल इजिप्ट में हो रही है, तो इसलिए इसका नाम है C O P twenty seven. Twenty seven का मतलब है ट्वेंटी सेवन्थ टाइम ये मीटिंग अब हो रही है। सी ओ पी का मतलब है conference of the parties. I think काफ़ी कुछ आपका क्लियर हो गया होगा। साथ ही आपको एक फैक्ट और जानना चाहिए कि 2016 के बाद से अब अफ्रीका में ये समिट फिर से हो रही है, क्योंकि 2016 में मराकेश मोरक्को में ये C O P conference of parties की मीटिंग हुई थी 2016 में, उसके बाद से अब हो रही है। अच्छा, मैं अफ्रीका इसलिए कह रहा हूँ, इजिप्ट जो है एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री है। ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री का मतलब होता है ऐसी कंट्री जो एक से ज़्यादा कॉन्टिनेंट्स में लोकेटेड होती है। तो इजिप्ट की भी वही बात है, इजिप्ट का जो मेजर पोर्शन है वो अफ्रीका में है, जबकि एक छोटा सा पार्ट एशिया में आता है। इस तरह से रशिया आप कह सकते हैं, टर्की आप कह सकते हैं, ये दोनों कंट्रीज़ भी जो है ट्रांसकॉन्टिनेंटल कंट्री हैं। रशिया और टर्की, इनका भी कुछ पार्ट एशिया में है और कुछ यूरोप में है, जबकि इजिप्ट का ज़्यादातर पार्ट अफ्रीका में है और कुछ छोटा सा पार्ट एशिया में है। अच्छा, अगर हम बात करें सी ओ पी ट्वेंटी सेवन के लोगों की, तो इसका लोगो आप नीचे देख सकते हैं। इसमें सन है, सन ऑफ एटन्स है। सन ऑफ एटन्स का मतलब क्या हुआ, जो, जो सन डिस्क होती है ना, सूरज की जो डिस्क होती है, उससे जो रेज एमिट हो रही हैं, जैसा कि आप लोगों में देख सक देख रहे हैं, उसको कहते हैं सन ऑफ एटन्स। ग्लोब है और होराइजन है। तो ये इन्फॉर्मेशन मैंने अपने आप मतलब एकत्रित की है, ये ऐसा नहीं था न्यूज़पेपर में, मैंने एकत्रित की है तब आपके लिए लाया हूँ, ताकि कुछ ना कुछ आपको नया सीखने के लिए मिले। तो अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो आप लाइक और शेयर भी किया कीजिए, काफ़ी मेहनत लगती है इस तरह कंटेंट बनाने के लिए। चलिए खैर, अब करेंगे इसकी बात हम भारत के कॉन्टेक्स्ट में। तो इस मीटिंग में भारत को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? भारत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमारे यहाँ के जो Union Minister of Environment, Forest and Climate Change है भूपेंद्र यादव। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक टर्म ईजाद की थी जिसका नाम था लाइफ, यानी कि लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट। तो भारत इसी टर्म को यहाँ पर प्रचार करने वाला है, इसके बारे में डिस्कस करने वाला है। आपको बता दें ग्लासगो में 1 नवंबर 2021 को सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स हुई थी, छब्बीसवीं मीटिंग हुई थी, ये तो सत्ताईसवीं है, छब्बीसवीं मीटिंग हुई थी। यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इस कंसेप्ट ऑफ लाइफ को इंट्रोड्यूस किया था। इसका मकसद यह है कि जो इंडिविजुअल्स हैं या कम्युनिटीज़ हैं वो इस तरह का लाइफ स्टाइल अपनाएं जो नेचर को हार्म ना करें। जैसे आप ये कह सकते हैं कि हम लोग प्लास्टिक का यूज़ ना करें, या फिर जो क्ले के जो यूटेंसिल होते हैं, क्ले के जो बर्तन होते हैं उनको यूज़ करें ताकि ताकि नेचर को कोई नुकसान ना हो। तो इस तरह के कई सारे उपाय हैं जिनको हम आजमा सकते हैं अपने डेली यूज़ में।
बाकी आपको जानना चाहिए COP28 ये दुबई यूनाइटेड अरब अमीरात में होगी। Who has been named the next president of the Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, यानी कि फिक्की। तो फिक्की के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, शुभ्रकांत पांडा। तो Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry ने शुभ्रकांत पांडा को अपना नेक्स्ट प्रेसिडेंट नामित किया है। आपको बता दें जो पांडा जी हैं ये Indian Metals and Ferro Alloys Limited के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और फिक्की के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर कार्यरत हैं। ये संजीव मेहता को सक्सीड करेंगे जो आने वाली नाइन्टी फिफ्थ AGM होने वाली है 16-17 दिसंबर को यहाँ पर। तो किसे सक्सीड करें? संजीव मेहता को। फिक्की के बारे में आप जानते ही हैं कि स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन, सत्ताईस, सत्ताईस में हुई थी, 1927 में। कई बार पूछी जाती है फिक्की किस वर्ष इस्टेब्लिश हुआ था, याद रखिएगा। हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में। Independent India's first voter the 106 year old Shyam Saran Negi died recently. Mister Negi had cast his first vote in the independent country on which date? स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता 106 वर्षीय श्याम शरण नेगी का हाल ही में निधन हो गया। श्री नेगी ने स्वतंत्र देश में अपना पहला वोट किस तारीख को डाला था? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर 1951। जैसा कि आप यहाँ पर इमेज में भी देख रखे, देख रहे हैं, ये हिमाचल प्रदेश पुलिस द्वारा इनको ट्रिब्यूट, इनको जो है श्रद्धांजलि दी गई है। प्रथम वोट, आखिरी वोट। तो देखिए इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट वोटर रहे 106 साल के श्याम शरण नेगी। इनका हाल ही में 5 नवंबर को निधन हो गया हिमाचल प्रदेश के कल्पा में, जो इनका नेटिव प्लेस है यहाँ पर। और जो इलेक्शन होने, होने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में, उनके लिए ये अपना वोट डालकर गए हैं। पहले ही वोट इनका डलवा दिया गया है। आपको बता दें 1917 में इनका जन्म हुआ था किन्नौर हिमाचल प्रदेश में, और 2014 से ही ये स्टेट आइकॉन रहे हैं। 16 बार लोकसभा इलेक्शंस में अपना कीमती वोट दे चुके हैं। आपको बता दें अपना पहला vote independent country independent India में 25 अक्टूबर 1951 को दिया था कल्पा पोलिंग स्टेशन में, और हमारे देश के पहले वोटर बने थे। आपको बता दें 2 नवंबर को इन्होंने 34वीं बार वोट दिया है जो हिमाचल प्रदेश में इलेक्शन होने वाले हैं उसके लिए, और ये इनका लास्ट वोट रहा है। आपको जानना चाहिए इनको मास्टर श्याम के नाम से जाना जाता है। और अच्छा, जो हमारे देश में पहले इंडिपेंडेंट इलेक्शंस हुए थे वो जनरली जनवरी फरवरी उन्नीस सौ बावन में हुए थे, है ना। लेकिन हिमाचल प्रदेश में क्योंकि स्नो काफ़ी रहती है, बर्फ़ वगैरह हो जाती है, तो इसलिए वहाँ पर जल्दी करा दिए गए थे। वहाँ पर 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को इलेक्शन करा दिए गए थे, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि जो भारत में इलेक्शन हुए थे वो 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन के बीच हुए थे। तो ये टाइम फ्रेम भी पूछ लिया जाता है।
बाकी आपको जानना चाहिए श्याम सरन नेगी ये हिंदी फिल्म सनम रे में भी आ चुके हैं। Which edition of the Sharjah International Book Fair was inaugurated by Sheikh Sultan Al Qasimi, the ruler of Sharjah city of UAE? Sharjah अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले के किस संस्करण का उद्घाटन संयुक्त अरब अमीरात के शारजा शहर के शासक शेख सुल्तान अल काशिमी ने किया है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा फोर्टी फर्स्ट, इकतालीसवां। तो देखिए डॉक्टर शेख सुल्तान बिन मोहम्मद अल कासिमी ये supreme council member and ruler हैं शारजा के। इन्होंने शारजा इंटरनेशनल बुक फेयर का फोर्टी फर्स्ट एडिशन इनोग्रेट किया है, जिसका थीम रहा स्प्रेड द वर्ल्ड। कहाँ पर किया है? एक्सपो सेंटर शारजा में। आपको बता दें जो ये शारजा इंटरनेशनल बुक फेयर है ये ग्यारह दिन का इंटरनेशनल बुक फेयर इवेंट होता है जो कि एनुअली शारजा यूनाइटेड अरब अमीरात में होता है। अच्छा, इसी मौके पर आपको जाना चाहिए जो शारजा के रूलर हैं इन्होंने सूडान के हिस्टोरियन हैं यूसुफ फजल हसन, इनको cultural personality of the year award भी दिया है। अच्छा, एक चीज़ आप जानते हैं जो ये यूएई है यूनाइटेड अरब अमीरात, ये सात अमीरात से मिलकर बना हुआ है। सिटीज़ कह सकते हैं, बड़ी सिटीज़, तो सात अमीरात से मिलकर बना है। नाम जैसे अबू धाबी है और अजमान है, दुबई है, फुजैरा है, रसल खामा है और शारजा है। कितने हो गए? छः हो गए ना, शारजा है और उमल कुएन, उमल कुएँ है शायद, हाँ उमल कुएन। तो ये सात हैं, ये सात अमीरात से मिलकर बना है एक यूनाइटेड अरब अमीरात। जो सातों अलग अलग जो अमीरात हैं इनको हेड करता है अमीर, ठीक है। तो I hope आप ये पूछ लिया जाता है कि जो यूनाइटेड अरब अमीरात है ये कितने अमीरात से मिलकर बना है, तो आंसर होगा सात। अच्छा, जो ये दुबई है ये हाल ही में चर्चा में भी रहा, क्यों रहा? क्योंकि हाल ही में जो दुबई हिल्स मॉल्स में एक स्टॉर्म कोस्टर है जो कि आप देख पा रहे हैं, इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड दिया गया है। किस लिए? For the fastest vertical launch roller coaster के लिए। इसकी जो वर्टिकल लॉन्च स्पीड है ये 41 किलोमीटर पर आवर की है। Who has authored the book titled Delhi University Celebrating 100 Glorious Years? Delhi University Celebrating 100 Glorious Years नामक पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा हरदीप सिंह पुरी। नाम आप सभी जानते हैं, minister of petroleum and natural gas and housing and urban affairs under government of India Hardeep Singh Puri. इन्होंने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है Delhi University celebrating 100 glorious years. Rupa publication India द्वारा पब्लिश की गई है और इसका जो फॉरवर्ड है वो लिखा है इंडियन एक्टर अमिताभ बच्चन ने। चिनाब वाइड Chenab white water rafting festival started in which state और UT? Chenab white water rafting महोत्सव किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में शुरू हुआ? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा जम्मू एंड कश्मीर। तो देखिए डोडा डिस्ट्रिक्ट जम्मू एंड कश्मीर में एडवेंचर टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, राउंड the year मतलब पूरे साल प्रमोट करने के लिए यहाँ का जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है इसने back to village phase 4 के तहत Chenab white water rafting festival शुरू किया है। अच्छा, जम्मू एंड कश्मीर हाल ही में चर्चा में था, हमने MCQ फॉर्मेट में भी देखा था, रिवाइज कर लेते हैं। क्यों था? क्योंकि रक्षा मंत्री राज श्री राजनाथ सिंह ने यहाँ पर शौर्य दिवस सेलिब्रेट किया है। Which of the following has become the first jeweler in India to import gold under India UAE CEPA? निम्नलिखित में से कौन भारत यूएई CEPA के तहत सोना आयात करने वाला भारत का पहला जोहरी बन गया है? ऑप्शन आपका सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मालाबार गोल्ड एंड डायमंड्स। तो देखिए मालाबार गोल्ड एंड डायमंड्स ये फर्स्ट ज्वेलर बन गया है इंडिया में जिसने भारत और यूएई के बीच जो कॉम्प्रिहेंसिव Economic पार्टनरशिप एग्रीमेंट हुआ है उसके तहत गोल्ड इंपोर्ट किया है। ये जो CEPA है ना, इसकी फुल फॉर्म याद रखना, कॉम्प्रिहेंसिव Economic पार्टनरशिप एग्रीमेंट, पूछ ली जाती है। अच्छा, अब इसके, इसको क्या फ़ायदा हुआ है? 1% ड्यूटी डिडक्शन इनको जो है देना पड़ा है इस बायलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट के कारण। तो जो ये मालाबार गोल्ड एंड डायमंड्स हैं ये कोझिकोड हेडक्वार्टर एक ज्वेलरी, ज्वेलरी रिटेल चैन है। तो इन्होंने आईसीआईसीआई बैंक के थ्रू 25 केजी गोल्ड इंपोर्ट किया है, जिसमें इन्होंने 1% की ड्यूटी रिडक्शन इनको मिली है। आपको जानना चाहिए भारत और यूएई के बीच में जो CEPA है ये फर्स्ट मई 2022 को जो है लागू हुआ। Union Minister Dharmendra Pradhan inaugurated Baji Raut National Football Tournament in which state? केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने किस राज्य में बाजी राउत राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन किया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए उड़ीसा है। तो देखिए यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान इन्होंने Baji Raut national football tournament Orissa में इनोग्रेट किया है और ये किसके तहत किया गया है? फुटबॉल फॉर स्कूल इनिशिएटिव, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है फीफा और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के साथ मिलकर। तो ये जो इस इनिशिएटिव लिया गया है फुटबॉल फॉर स्कूल, तो इसके तहत गवर्नमेंट का उद्देश्य ये है कि लगभग 2 करोड़ 50 लाख स्कूल स्टूडेंट्स को जो है फुटबॉल से जोड़ा जाए। उड़ीसा के बारे में तो आप जानते हैं, नवीन पटनायक सीएम है, गवर्नर गणेशी लाल है, कैपिटल भुवनेश्वर है। Where did Union Minister for Social Justice and Empowerment Doctor Virendra Kumar inaugurate the Shilp Samagam 2022? केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने शिल्प समागम 2022 का उद्घाटन कहाँ किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही answer option D New Delhi है।
तो आपको जाना चाहिए Union Minister for Social Justice and Empowerment doctor Virendra Kumar, इन्होंने शिल्प समागम 2022 को न्यू दिल्ली में इनोग्रेट किया है। शिल्प समागम 2022 जो टॉप कॉरपोरेशंस हैं उनसे उनके जो बेनिफिशरीज हैं उनको इनवाइट करता है कि आप अपने जो हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स हैं उनको शोकेस कीजिए, उनको यहाँ पर सेल कीजिए। National Mission for Clean Ganga has been celebrating Ganga Utsav since 2017 every year on which day? स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन 2017 से हर साल किस दिन गंगा उत्सव मना रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर यहाँ ऑप्शन बी रहेगा नवंबर फोर्थ। तो देखिए National Mission for Clean Ganga यानी कि एनएमसीजी जो कि Department of Water Resources, River Development and Ganga Rejuvenation, Ministry of Jal Shakti के तहत आता है, इसने न्यू दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में गंगा उत्सव द रिवर फेस्टिवल 2022 को ऑर्गेनाइज किया है। आपको बता दें साल 2017 से ही जो National Mission for Clean Ganga है ये गंगा उत्सव मनाते आ रहा है 4 नवंबर को। 4 नवंबर को ही क्यों? क्योंकि 4 नवंबर 2008 को जो रिवर गंगा है इसको National River of India declare किया गया था। आपको जानना चाहिए जो National Mission for Clean Ganga है एनएमसीजी, ये इस गंगा उत्सव 2022 को Wildlife Institute of India, INTACH, GIZ, National Book Trust, इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज कर रहा है। Who launched the PWD app 2.0? PWD app 2.0 किसने लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा राजीव कुमार। PWD का मतलब पर्सन विद डिसेबिलिटी। तो देखिए chief election commissioner Rajiv Kumar, इन्होंने इलेक्शन कमिश्नर अनूप चंद्र पांडे के साथ मिलकर फर्स्ट एवर पहला National Conference of PWD Icons for Accessible Elections इसको अध्यक्षता की है। किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा न्यू दिल्ली में इसको ऑर्गेनाइज किया गया है। तो यहाँ पर जो हमारे chief election commissioner Rajiv Kumar, इन्होंने इलेक्शन कमिश्नर अनूप चंद्र पांडे के साथ मिलकर PWD app 2.0 लॉन्च किया है, person with disability app 2.0 launch किया है, जो कि पहले की जो मोबाइल ऐप है उसका अपडेटेड वर्जन है। तो इसके तहत जो पूरा प्रोसेस है, जो भी डिसेबल पर्सन है उनके लिए जो इलेक्शन का पूरा प्रोसेस है, यानी कि रजिस्ट्रेशन से लेकर और ड्रॉपिंग फैसिलिटी, पोल डे के दिन जो ड्रॉपिंग ड्रॉप फैसिलिटी, वो सब इसमें हो सकता है, इसके द्वारा हो सकता है। Government of India has constituted a committee under whose chairmanship for strengthening the assessment and accreditation of higher educational institutions. Bharat सरकार ने उच्च शिक्षण संस्थानों के मूल्यांकन और प्रत्यायन को मजबूत करने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा के राधाकृष्णन।
तो यहाँ आपको जानना चाहिए कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक हाई लेवल कमेटी बनाई है जिसका मकसद ये रहेगा कि जो हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनका जो असेसमेंट है, जो एक्रीडेशन है, उसको और मजबूत किया जाए। तो इसके बारे में जो हाई लेवल कमेटी बनाई गई है इसके रिगार्डिंग उसकी चेयरमैनशिप करेंगे डॉक्टर के राधाकृष्णन, जो कि चेयरपर्सन है board of governors IIT Kanpur and chairperson है standing committee of IIT council. इनके अलावा इसमें प्रोफेसर मृदुल हजारिका होंगे, प्रोफेसर भारत भास्कर भी होंगे। Which branch of Indian Armed Forces has approved project sanction orders PSOs of 5 make second projects? पूछ रहे हैं कि भारतीय सशस्त्र बलों की शाखा की किस शाखा ने 5 मेक सेकंड परियोजनाओं के परियोजना स्वीकृति आदेश को मंजूरी दी है। देखिए हिंदी इसी तरह से है इसकी, पीआईबी की ये न्यूज़ है, हिंदी भी इसी तरह से थी तो थोड़ा पढ़ने में दिक्कत हो सकती है, समझने में, हिंदी समझ लीजिएगा, इंग्लिश में समझ लीजिएगा, ठीक है। तो सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए है, इंडियन आर्मी। तो आपको जानना चाहिए कि भारतीय सेना ने जो 5 मेक सेकंड परियोजना है उसके लिए परियोजना स्वीकृति आदेश को मंजूरी दे दी है। मेक सेकंड परियोजनाएं अनिवार्य रूप से उद्योग द्वारा वित्त पोषित परियोजनाएं हैं जिनमें प्रोटोटाइप के विकास के लिए भारतीय विक्रेताओं द्वारा डिजाइन एवं विकसित किए गए अभिनव समाधान शामिल हैं। कौन-कौन से हैं इसमें प्रोजेक्ट्स? ये देखिए ड्रोन किल सिस्टम, यानी इनका प्रो-, प्रोटोटाइप प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। प्रोटोटाइप मतलब पहले प्रोटोटाइप बनेगा, उसके बाद अगर पसंद आता है तो फिर इसको आगे स्टेज में डेवलप किया जाएगा। इन्फेंट्री ट्रेनिंग वेपन सिमुलेटर है, 155 mm टर्मिनली गाइडेड म्यूनिशंस हैं, medium range precision kill system है, high frequency man packed software defined ratio है, इस तरह से। अच्छा, इंडियन आर्मी से संबंधित एक और करंट अफेयर है, ये भी आपको जानना चाहिए। अच्छा, ऊपर ये 5 हो गए ना, 5 मेक सेकंड प्रोजेक्ट है ना, 5 प्रोजेक्ट्स हैं ये इस मेक सेकंड प्रोजेक्ट्स के तहत। अच्छा, साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि दिवंगत लेफ्टिनेंट जनरल बी एस भगत, इनके 103वें जन्म दिवस के अवसर पर इंडियन आर्मी ने United Service Institution of India New Delhi में इनके सम्मान में एक चेयर ऑफ एक्सीलेंस डेडिकेटेड की है। Which state government will set up a cyber intelligent intelligence unit to curb cyber and financial crime? Cyber और वित्तीय अपराध पर अंकुश लगाने के लिए कौन सी राज्य सरकार साइबर खुफिया इकाई की स्थापना करेगी? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी महाराष्ट्र रहेगा। तो देखिए महाराष्ट्र के जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं देवेंद्र फडणवीस, इन्होंने अनाउंस किया है कि राज्य में साइबर इंटेलिजेंस यूनिट को सेटअप किया जाएगा ताकि साइबर एंड फाइनेंशियल क्राइम्स को रोका जा सके। बाकी महाराष्ट्र के बारे में आप जानते हैं, गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी है, कैपिटल मुंबई है, चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे हैं।
हाल ही में हमने देखा दो महत्वपूर्ण करंट अफेयर हमने महाराष्ट्र से संबंधित देखे। एक तो ये कि इंडिया का first migration monitoring system Mumbai में इनोग्रेट किया गया है, और दूसरा ये देखा कि fourteenth edition of the world spice congress ये मुंबई में होगा 16 से 18 फरवरी 2023 के बीच में। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। Who has been appointed CEO of Energy Efficiency Services Limited EESL? Energy Efficiency Services Limited का CEO किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, विशाल कपूर। तो आपको यहाँ जानना चाहिए कि एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड के सीईओ यानी कि chief executive officer Vishal Kapoor appoint किए गए हैं। आपको बता दें विशाल कपूर का हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ पावर में जॉइंट सेक्रेटरी के तौर पर कार्यकाल पूर्ण हुआ है। ईएसएल की अगर हम बात करें, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है, स्थापना साल 2009 में हुई थी और जो डोमेस्टिक एफिशिएंट लाइटनिंग प्रोग्राम है डीएलपी, जिसे उजाला स्कीम के नाम से जानते हैं, इसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए यही एजेंसी रिस्पॉन्सिबल है, EESL। Asian Squash Team Championships where Indian men's team clinched its first ever gold held in which country? एशियाई स्क्वैश टीम चैंपियनशिप जहां भारतीय पुरुष टीम ने अपना पहला स्वर्ण पदक जीता, किस देश में आयोजित किया गया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, साउथ कोरिया। तो आपको जाना चाहिए इंडियन मेंस टीम जिसका नेतृत्व सौरभ घोषाल द्वारा किया गया है, आप सभी जानते हैं कि जाने माने स्क्वैश प्लेयर हैं। तो इन्होंने, तो इस टीम ने, इंडियन मेंस टीम ने अपना फर्स्ट एवर गोल्ड जीता है एशियन स्क्वैश टीम चैंपियनशिप में, जो कि साउथ कोरिया में हुआ है। किसे हराया? कुवैत को हराया है। अच्छा, ये इंडियन मेंस टीम के लिए बिगेस्ट विन है। 2014 के बाद से 2014 में एशियन गेम्स गोल्ड इन्होंने जीता था। तो यहाँ इन्होंने तीन सिल्वर मेडल जीते हैं और सात ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। अच्छा, अगर हम बात करें विमेंस टाइटल की, तो ये हांगकांग ने जीता मलेशिया को हराकर, और मलेशिया से इंडिया हारा था सेमीफाइनल में। तो इसका मतलब क्या हुआ, हांगकांग को गोल्ड मिला, मलेशिया को सिल्वर मिला, और भारतीय जो महिला टीम है उन्होंने जीता यहाँ पर bronze medal. Who has been honoured with the French government's de l'Ordre des Arts et des award? फ्रांसीसी सरकार के सर्वोच्च सम्मान Chevalier de l'Ordre des Arts et des पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, अरुणा साईराम। तो देखिए, Carnatic vocalist, composer, collaborator, humanitarian and speaker Aruna Sairam, इनको फ्रेंच गवर्नमेंट का highest honour Chevalier d'Ordre des Arts et des award ये दिया गया है। क्यों दिया गया है? Not just for her singing prowess, अपनी सिंगिंग कला के लिए नहीं, बल्कि इंडो फ्रेंच रिलेशनशिप में जो है अपना कंट्रीब्यूशन देने के लिए। ठीक है, तो ना सिर्फ ना सिर्फ केवल सिंगिंग के लिए, बल, बल अपनी सिंगिंग जो इनकी सिंगिंग की जो कला है उसके लिए, बल्कि इंडो फ्रेंच रिलेशनशिप में अपने कंट्रीब्यूशन के लिए भी इनको ये अवार्ड दिया गया है।
Which state has launched Ladli Lakshmi 2.0 scheme? किस राज्य ने लाडली लक्ष्मी 2.0 योजना शुरू की? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी मध्य प्रदेश है। तो आपको जानना चाहिए कि राज्य में जो गर्ल्स हैं वो हायर एजुकेशन प्राप्त कर सकें, अपने आप को इंडिपेंडेंट बना सकें आगे चलकर, इसके लिए मध्य प्रदेश चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने लाडली लक्ष्मी 2.0 इसको लॉन्च किया है। आपको बता दें ये स्कीम चीफ मिनिस्टर द्वारा साल 2007 में लॉन्च की गई थी और ये अब लाडली लक्ष्मी 2.0 लॉन्च की गई है। अच्छा, इस स्कीम का मकसद यही है कि जो गर्ल चिल्ड्रन के लिए जो पर्सपेक्टिव है सोसाइटी का वो बदला जाए, हायर एजुकेशन लड़कियां प्राप्त कर सकें। तो इसमें जो ये लाडली लक्ष्मी योजना है इसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जा रही है पच्चीस हज़ार रुपये की जो डॉटर्स हैं उनको, यदि वो ट्वेल्थ पास करके कॉलेज में जाती हैं। बाकी आप जानते ही हैं कि मध्य प्रदेश के बारे में कि यहाँ के गवर्नर मंगूभाई पटेल हैं और कैपिटल भोपाल है। Which state won the National Commendation Award in Urban Transport in the category of the city with the best public transport system? किस राज्य ने सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन प्रणाली वाले शहर की श्रेणी में शहरी परिवहन में राष्ट्रीय कमेंडेशन पुरस्कार जीता? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए केरल है। तो देखिए city circular service of the Kerala road transport corporation, इन्होंने national commendation award in urban transport जीता है। किस कैटेगरी में? City with the best public transport system. साथ ही ग्रामाबंदी, ये भी केरल रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन द्वारा लॉन्च किया गया है। इन्होंने भी यहाँ पर award of excellence in urban transport जीता है। The 11th edition of the annual joint military training between the Indian Air Force and the Republic of Singapore Air Force commenced at which Air Force station? भारतीय वायुसेना और Republic of Singapore air force के बीच वार्षिक संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण सैन्य प्रशिक्षण का ग्यारहवां संस्करण किस वायुसेना स्टेशन पर शुरू हुआ है, ये आपको बताना है। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी कलाईकुंडा। तो देखिए आगे बढ़ेंगे इसमें। देखिए इंडियन एयरफोर्स और Republic of Singapore air force इनके बीच में एक जॉइंट मिलिट्री ट्रेनिंग हुई है। इसका इलेवेंथ एडिशन हुआ है। कहाँ पर? एयरफोर्स स्टेशन कलाईकुंडा, जो कि वेस्ट बंगाल में है। तो यहाँ पर जो ये आपका Republic of Singapore air force है, ये J M T twenty twenty two F sixteen aircraft के साथ पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वहीं Indian air force Su thirty mark one, Jaguar MiG twenty nine और एल सी ए तेजस एयरक्राफ्ट के साथ पार्टिसिपेट कर रहे हैं। चलिए आज के Assignment Questions के आंसर देखेंगे।
Mette Frederiksen. ये प्रीवियस Assignment Questions के आंसर हैं। Mette Frederiksen is the prime minister of which country? Answer is Denmark. Which state's eminent painter Neel Pawan Barua passed away? Assam. Which state's Legislative Assembly member Jambe Tashi passed away? Arunachal Pradesh. Name the former minister and Samajwadi Party MLA who has been disqualified from assembly membership after conviction in a hate speech case. Answer is Azam Khan. What percent of Indian youth aged 15 to 24 are unemployed according to data from the International Labour Organization? Answer is 28.3%. The government has set a target to increase the number of subscribers of the Employees Provident Fund Organization from the existing 6.5 crores to 10 crores. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के Assignment Question देखेंगे। थोड़ा हेडिंग उल्टी हो गई है, ये प्रीवियस असाइनमेंट को आंसर पहले आना था और जो पहले लिखा होता टुडे असाइनमेंट आंसर वो यहाँ आना था। खैर चलिए देखते हैं। Mopa airport is in which state? India's first aqua park will be set up in which state? Which state has made registration of pet dogs mandatory? How many medals did India win at 2022 ISSF Rifle Pistol World Championship at Cairo, Egypt? Alibag Magnetic Observatory, where India's first indigenous Overhauser magnetometer has been installed, is in which state? Transactions through the Unified Payment Interface यानी कि UPI platform crossed the lakh crore rupees milestone in October with 730 crore transactions. The eighth edition of the World Green Economy Summit under the theme of Climate Action Leadership through Collaboration, the Roadmap to Net Zero was held in which country? तो इन सातों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों आप हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.